Bollywood एक बार फिर से पौराणिक कहानियों की तरफ लौट रहा है। हाल ही में जो है ब्रह्मास्त्र फिल्म आई थी जो कि हिंदू माइथोलॉजी पे आधारित है और अब Bollywood ने 700 करोड़ की एक बड़ी फिल्म का ऐलान किया है। ये ऐलान हुआ है अमेरिका में, जहां डी ट्वेंटी थ्री एक्सपो चल रहा है और वहां पर जो है फिल्म मेकर फिरोज नाडियाडवाला ने इस फिल्म का ऐलान करवाया है और वो इस फिल्म को बनाने जा रहे हैं। इस फिल्म का बजट होगा 700 करोड़ और इस फिल्म में काम करेंगे Ajay Devgn, Ranveer Singh, Akshay Kumar, परेश रावल, नाना पाटेकर और अनिल कपूर समेत कई और बड़े सितारे। फिल्म में जो है बहुत सारी फीमेल स्टार्स को भी रखा जाएगा क्योंकि महाभारत में जो है बहुत सारे ऐसे किरदार हैं जैसे द्रौपदी का किरदार, कुंती का किरदार, ये तमाम किरदार जो है निभाने के लिए Bollywood की बड़ी-बड़ी एक्ट्रेसेस को जो है अप्रोच किया जाएगा। फिलहाल जो है इस फिल्म के लिए Akshay Kumar, Ajay Devgn, Ranveer Singh समेत कई बड़े एक्टर्स का नाम आ रहा है। इस फिल्म का वीएफएक्स जो है हॉलीवुड की फिल्मों को टक्कर देगा। गेम ऑफ थ्रोन्स जैसी फिल्में होंगी, द लॉर्ड ऑफ रिंग्स होंगी, हैरी पॉटर, तमाम फिल्में जो है उस मामले में जो है ये वीएफएक्स भी उसी टक्कर का होगा। आप कह सकते हैं कि बाहुबली को जो है Bollywood में एक बार फिर से बहुत बड़े पैमाने पर दिखाया जाएगा। यहाँ पर जो युद्ध होगा वो महाभारत का होगा, जहाँ पर जो है Bollywood के बड़े-बड़े सितारे जो हैं योद्धा के रूप में जो है युद्ध लड़ते हुए दिखेंगे। ये बहुत बड़ा बजट है और 700 करोड़ जो है में अब तक Bollywood की कोई फिल्म नहीं बनी है, तो ये अपने आप में एक इकलौती फिल्म है और काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट होगा। इस कहा जा रहा है कि ये फिल्म जो है 2025 में सिनेमाघरों में आएगी। फिलहाल इस फिल्म का प्री प्रोडक्शन चल रहा है और तमाम सितारों से जो है बातचीत चल रही है। फिल्म की स्क्रिप्ट लिखने में ही 4-5 साल लग गए और जो है अब इस फिल्म को लेकर जो है सितारों की तलाश हो रही है कि कौन क्या रोल करेगा। हालांकि जिन सितारों के नाम सामने आए हैं उनका भी कैरेक्टर डिसाइड नहीं हुआ है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि Ranveer Singh हो सकता है फिल्म में अर्जुन का रोल करे, Ajay Devgn हो सकता है कि फिल्म में जो है कर्ण का रोल करे और ये भी हो सकता है कि Akshay Kumar को कृष्ण का रोल मिले। फिलहाल ये बस एक अटकलें लगाई जा रही हैं। और वहीं द्रौपदी, कुंती, ये तमाम रोल के लिए भी Bollywood की बड़ी-बड़ी एक्ट्रेसेस को अप्रोच किया जाएगा। यही नहीं, साउथ के सितारों को भी इस फिल्म में रखा जाएगा ताकि साउथ के दर्शक भी इस फिल्म के प्रति जागरूक रहें। आपको ये बताएं कि ये फिल्म हिंदी में शूट होगी। इसके अलावा इसको तेलुगु, तमिल, मलयालम और कन्नड़ में रिकॉर्ड करके जो है डब करके इसको जो है दिखाया जाएगा साउथ में भी। तो बड़े पैमाने पर इस फिल्म को रिलीज भी किया जाएगा, बड़े पैमाने पर इसकी शूटिंग होगी और बहुत बड़े लेवल की ये फिल्म होगी और Bollywood की अब तक की सबसे महंगी फिल्म होगी। इस फिल्म के लिए आपको बता दें फिरोज़ नाडियाडवाला ने जो है वो उन्होंने कदम बढ़ाया है। उन्होंने सोचा है कि वो इस मेगा फिल्म को बनाएंगे। फिरोज़ नाडियाडवाला इससे पहले जो है वेलकम जैसी फिल्में बना चुके हैं, हेरा फेरी जैसी फिल्में बना चुके हैं और कॉमेडी फिल्में बनाते रहे, लेकिन पहली बार जो है वो एक ऐसे टॉपिक को उन्होंने चुना है जिसको बनाने में मतलब आमिर खान भी, उन्होंने भी अपने पैर खींच लिए। आपको बताएं कि पिछले तीन चार साल से खबर आ रही है कि आमिर खान जो है महाभारत पर फिल्म बनाना चाहते हैं। हाल ही में उनकी फिल्म लाल सिंह चड्ढा रिलीज हुई और उस दौरान जब उन्होंने मीडिया से बात की तो उन्होंने कहा था कि महाभारत मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है, लेकिन इसको बनाने में मुझे डर लगता है क्योंकि इस फिल्म को बनाना जो है बहुत इंटरेस्टिंग है, लेकिन मैं उतनी इंटरेस्टिंग फिल्म निकाल पाऊंगा या नहीं ये मैं नहीं कह सकता। तो फिलहाल मुझे महाभारत पढ़ने में ही चार पाँच साल लग जाएंगे, उसको कैसे बनाना है ये सोचने में टाइम लग जाएगा और मुझे लगता है ये फिल्म बनाते बनाते बीस साल हो जाएंगे। तो आमिर खान भी महाभारत बनाना चाहते हैं, लेकिन वो हिम्मत नहीं कर पा रहे क्योंकि ये बहुत बड़े लेवल की फिल्म होगी, बहुत सारे सितारों की ज़रूरत होगी, कौरवों पांडवों की लड़ाई दिखाने के लिए जो है बहुत बड़ा युद्ध का सेट चाहिए होगा। तो इतनी भव्य फिल्म बनाने के लिए कोई भी Bollywood का फिल्म मेकर जो है उसको बहुत कुछ सोचना पड़ेगा। आपको बता दें कि टीवी पर भी जो दर्शक रामायण और महाभारत देख चुके हैं, अस्सी के दशक में जो है रामायण आया करता था और उसको ज़बरदस्त पॉपुलैरिटी मिली थी, बहुत ज़्यादा जो है लोगों ने उसको देखा। जब रामायण चल रहा होता था और टीवी पे तो सड़कें जो है सूनी हो जाया करती थी। यही हाल कुछ महाभारत का भी था। नब्बे के शुरुआती दशक में जो है टीवी पर महाभारत आना शुरू हुआ था और उसको बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। महाभारत का एक एक किरदार जो है लोगों को याद रहा और सालों तक आज भी जो है उस उस शो को जो है लोग भूले नहीं हैं। उन्होंने उस शो को देखा, बहुत दिलचस्पी के साथ देखा और बहुत ज़बरदस्त कह सकते हैं कि टीवी का ये दोनों शो जो है बहुत हिट रहा। आपको बता दें कि कोरोना की वजह से जो है लॉकडाउन लगा, उस दौरान जो है ये महाभारत और रामायण को रीटेलीकास्ट किया गया था। इतने सालों बाद जब रामायण को दिखाया गया तो लोगों ने भी उसको बहुत अच्छे से देखा। ये नहीं कि उस बीस साल पुरानी चीज़ों को जो है वो दोबारा से उस तरह से देखने में उनको कोई परेशानी हो। लोगों ने दूरदर्शन पे दोबारा जो है रामायण महाभारत को देखा और एक बार फिर से रामायण महाभारत की जो तमाम पात्र थे उनकी कहानियाँ जो है सामने आने लगी थी। बहरहाल अब इंतज़ार होगा सात सौ करोड़ में बन रही इस फिल्म का, महाभारत का, जो कि फाइव डी में आएगा और लोग उस फिल्म के लिए कैसी लोगों में कह सकते हैं कि उत्सुकता होगी, ये देखने वाली बात होगी।